जय हिंद। आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी व्याकरण के पदबंध शीर्षक पर परिचर्चा करेंगे। जानेंगे पदबंध क्या है और पदबंध के भेद कितने हैं। तो पदबंध मतलब पदों का बंधन, पदबंध जिसका मतलब होता है पदों का बंधन, अनेक पदों का बंधा हुआ समूह मतलब पदों का बंधन। हिंदी में अनेक पदों के बंधा हुआ समूह पदबंध कहलाता है। मतलब जब दो या दो से अधिक पद निश्चित काम और निश्चित अर्थ में किसी पद का काम करे तो उसे हम पदबंध के नाम से जानते हैं। मतलब हिंदी में अनेक सारे पदों का बंधन, अनेक सारे पदों का समूह पदबंध कहलाता है। जैसे आप सभी जानते हैं वर्णों का समूह, दो या दो से अधिक वर्णों का समूह शब्द कहलाता है। शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। और पद तथा वाक्य को जोड़ने वाला, पद तथा वाक्य को जोड़ने वाला जो समूह होता है पदबंध कहलाता है। आपको बता दें पदबंध का महत्व की बात करते हैं तो पदबंध वह वाक्यांश है, कुछ विद्वानों का कहना है कि पदबंध वह वाक्यांश है, वाक्य का वह अंश है जिसका प्रयोग हिंदी में लोकोक्ति और मुहावरा के अर्थ में किया जाता है। हिंदी में लोकोक्ति और मुहावरा के अर्थ में जिसका प्रयोग किया जाए उसे पदबंध कहते हैं। लेकिन वास्तव में अर्थ क्या होगा? अनेक पदों का बंधा हुआ समूह, अनेक पदों का बंधा हुआ समूह पदबंध कहलाता है। जैसे एक पद है, भोजन करने के पहले राम ने हाथ साफ किया। पूरा सेंटेंस है, पूरा वाक्य है, भोजन करने के पहले राम ने हाथ साफ किया। इस वाक्य में, इस सेंटेंस में भोजन करने के पहले, ये जो शब्द है पदबंध है, क्योंकि पदबंध भी अधूरा अर्थ स्पष्ट करता है। भोजन करने के पहले राम ने, तो भोजन करने के पहले राम ने अर्थ नहीं स्पष्ट हो रहा है, क्लियर नहीं है, तो ये पदबंध हो गया। लेकिन जैसे हमने जोड़ दिया हाथ साफ किया, या भोजन करने के पहले राम ने स्नान किया, या भोजन करने के पहले राम ने शेविंग किया, नाखून काटे, दांत साफ किया, तो कुछ भी जब तक वाक्य का पूरा अर्थ न हो या वाक्य का अधूरा अर्थ स्पष्ट जो करे उसे पदबंध कहते हैं। तो राम भोजन करने के पहले राम ने, ये पदबंध हो गया, लेकिन जैसे इसमें जोड़ दिया हाथ साफ किया, ये पूर्ण वाक्य हो गया। पदबंध के भेद की बात करते हैं तो कई बार बारहवीं कक्षा में पूछा जा चुका है हिंदी में कि पदबंध के कितने भेद हैं, तो आपको बता दें पदबंध के पांच भेद हैं। नाम है संज्ञा पदबंध, सर्वनाम पदबंध, विशेषण पदबंध, क्रिया विशेषण पदबंध और अव्यय पदबंध। मन में होगा संज्ञा पदबंध कहते किसे हैं, संज्ञा पदबंध क्या है या संज्ञा पदबंध कहते किसे हैं, तो जो पदबंध वाक्य में संज्ञा का काम करे, जो पदबंध मतलब अधूरा वाक्य, जो पदबंध मतलब पदों का समूह वाक्य में, मतलब किसी सेंटेंस में संज्ञा का, संज्ञा मतलब नाम, संज्ञा मतलब नाम, तो जो पदबंध वाक्य में संज्ञा का काम करे उसे संज्ञा पदबंध कहते हैं। जैसे अगर जैसे ले ले तो इसका जैसे क्या होगा, भारत के विद्वानों ने, भारत के विद्वानों ने, भारत के विद्वानों ने, अगर यहां तक हमने लिख दिया तो ये हो गया पदबंध। यहां जो विद्वान है और भारत है वह संज्ञा है, भारत क्या है, संज्ञा है। तो भारत के विद्वानों ने क्या, अधूरा वाक्य है, अगर इसमें कुछ जोड़ दे, फैसला लिया, फैसला किया, कोई मुकदमा थी, कोई बात थी। तो यह क्या है कि जो पदबंध वाक्य में संज्ञा का काम करती है, पूरा है, भारत के विद्वानों ने फैसला किया, ये पूरा वाक्य है, लेकिन इसमें क्या है, भारत के विद्वानों ने, अगर भारत के विद्वानों ने शब्द की बात होती है तो हो गया संज्ञा पदबंध, ये पदबंध हो गया, फैसला किया। दूसरा है सर्वनाम पदबंध, जो पदबंध वाक्य में सर्वनाम का काम करे, जो पदबंध वाक्य में सर्वनाम का काम करे उसे हम सर्वनाम पदबंध के नाम से जानते हैं। जैसे बाहर से या हमारे घर के, हमारे घर के कुछ लोग शाकाहारी। यहां देख लेंगे, हमारे घर के कुछ लोग, हमारे नाम नहीं दे रहा है लेकिन नाम के जगह पर हमारे शब्द का प्रयोग कर रहा था। हमारे घर के कुछ लोग, ये पदबंध है, लेकिन जैसे ही हमने कह दिया शाकाहारी है तो वाक्य पूरा हो गया। तो जो पदबंध वाक्य में सर्वनाम का काम करे उसे हम सर्वनाम पदबंध के नाम से जानते हैं। जैसे हमारे घर के कुछ लोग शाकाहारी हैं। तीसरा है विशेषण पदबंध। विशेषण पदबंध क्या है? तो आपको बता दें कि जो पदबंध वाक्य में संज्ञा व सर्वनाम की विशेषता को बताए। विशेषण का परिभाषा आपको पता होगा कि जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता को बताए उसे हम विशेषण कहते हैं। तो कहता है जो पदबंध वाक्य में संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता को बताए, तो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता को बताने वाले पदबंध को विशेषण पदबंध के नाम से जानते हैं। जैसे पढ़ता हुआ छात्र सो गया। पढ़ता हुआ छात्र, ये पदबंध है, लेकिन जैसे हमने कहा सो गया, तो जो साथ छात्र पढ़ रहा है, छात्र यहां पर संज्ञा है, कर क्या रहा है तो पढ़ रहा है, विशेषता क्या बता दिया तो सो गया। या दूसरा दे सकते हैं खेलता हुआ बालक, खेलता हुआ बालक रोने लगा। तो बालक की विशेषता क्या है कि वो खेल रहा है, खेल रहा था, लेकिन अचानक कुछ परिवर्तन हुआ कि रोने लगा। तो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बनाने वाला जो पदबंध है उसको हम विशेषण पदबंध के नाम से जानते हैं। चौथा क्रिया विशेषण। क्रिया विशेषण पदबंध क्या है? तो जो पदबंध वाक्य में क्रिया विशेषण का काम करे, वाक्य में क्रिया विशेषण के काम करने वाले पद को क्रिया विशेषण के नाम से जानते हैं। वाक्य में क्रिया विशेषण के काम करने वाले, मतलब क्रिया मतलब काम की विशेषता बताने वाला जो पद हो गया उसे क्रिया विशेषण पदबंध कहेंगे। जैसे वह जोर से रोता हुआ गया, जैसे अगर ले ले एग्जाम्पल इसका, तो वह जोर से रोता हुआ गया, वह जोर से रोता हुआ गया। यहां क्रिया विशेषण, क्रिया मतलब रोना, यहां क्रिया है, लेकिन विशेषता क्या है? जोर से। यहां पर रोता मतलब रोना, जिस शब्द के अंत में ना लगा हो, वाक्य के अंत में ना हो क्रिया होगा, शब्द के अंत में ना हो क्रिया होगा। तो रोने की विशेषता क्या? जोर से रो रहा था, तो ये हो गया क्रिया विशेषण। अव्यय पदबंध की बात करता है तो जो पदबंध वाक्य में अव्यय, अव्यय का परिभाषा पहले बता दिया हूं, जो व्यय ना हो, जो खर्च खर्च ना हो, जिस पर लिंग वचन कारक पुरुष का प्रभाव ना पड़े, लिंग वचन पुरुष कारक का प्रभाव ना पड़े, उसे अव्यय कहते हैं। तो कहता है जो पदबंध वाक्य में अव्यय का काम करे उसे हम अव्यय प्रबंध के नाम से जानते हैं। जैसे वह जैसे वह प्रतिदिन की तरह आज भी चला गया। वह प्रतिदिन, प्रतिदिन क्या है? अव्यय है, क्योंकि प्रतिदिन पे लिंग वचन कारक का प्रभाव नहीं पड़ रहा है, तो वह प्रतिदिन की तरह आज भी चला गया। ये तो वाक्य में जो पदबंध का काम करे उसे पदबंध अव्यय अव्यय पदबंध के नाम से जानते हैं। तो याद रखेंगे, पदबंध का मतलब होता है अनेक पदों का बंधा हुआ समूह। पदबंध के कितने भेद हैं? पांच भेद हैं, याद रखेंगे। संज्ञा पदबंध, सर्वनाम पदबंध, विशेषण पदबंध, क्रिया विशेषण पदबंध और अव्यय पदबंध। तो आज के क्लास में इतना ही। पुनः कल हम लोग नए वीडियो के साथ उपस्थित होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।